Hello to all the subscribers. अगर मैं आपसे कहूँ Mumbai तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आएगा? शायद बॉलीवुड, मनी या अंबानी का आलीशान घर, राइट? लेकिन अब Mumbai में कुछ ऐसा हुआ है कि आपकी लिस्ट में एक नाम और तो जुड़ ही जाएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Atal Setu bridge की, जिसे Mumbai Trans Harbour Link के नाम से भी बुलाया जाता है। इस ब्रिज के साथ Mumbai का छः दशक पुराना सपना आखिरकार सच हो ही गया। Atal Setu बनाया गया है Mumbai से Navi Mumbai के बीच, जो कि देश का लॉन्गेस्ट सी ब्रिज है। तो चलिए शुरू करते हैं। लगभग 7,500 वर्कर्स और इंजीनियर्स ने दिन रात काम किया है Mumbai के इस 60 साल पुराने सपने को पूरा करने के लिए। ये ब्रिज 22 किलोमीटर लंबा है और ये दुनिया का बारहवां सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज है। ये ब्रिज साउथ Mumbai के सेवरी से शुरू होकर Navi Mumbai के चेरली तक बनाया गया है। इस ब्रिज की वजह से डिस्टेंस काफ़ी कम हो गया है साउथ Mumbai से Navi Mumbai के बीच। पर अब आते हैं इस ब्रिज को यूज़ करने के लिए आपको कितना टोल देना होगा। 4 जनवरी 2024 को डिस्क्लोज किए गए टोल रेट्स के अनुसार इसका वन वे चार्ज है ढाई सौ रुपये, बट आप सेम डे को रिटर्न वापस आते हैं तो ये आपको पड़ेगा तीन सौ पचहत्तर रुपये फॉर राउंड ट्रिप। इसी के साथ डेली और मंथली पास को भी इंट्रोड्यूस किया गया है, जिसका कॉस्ट है छः सौ पच्चीस रुपये for a daily pass and बारह हज़ार पाँच सौ रुपये फॉर मंथली पास। इतना ही नहीं, आपको इस ब्रिज पे मिलेगा इंडिया का first open road tolling system. तो अब टोल गेट पे वेट करने की झंझट भी नहीं है। लेकिन इस ब्रिज पे मोटरसाइकिल, ऑटो रिक्शा और ट्रैक्टर को अलाउ नहीं किया गया है। यहाँ पे मरीन लाइफ का भी पूरा ध्यान रखा गया है, जिसके लिए आपको यहाँ मिलेगा स्पेशल लाइट पोल, जिसकी लाइट सिर्फ ब्रिज पे ही पड़ती है और इसकी लाइट आपको ब्रिज के बाहर पानी पे बिल्कुल नहीं दिखाई देगी। इतना ही नहीं, आपको इस ब्रिज पे नॉइज़ बैरियर और साउंड बैरियर भी देखने को मिलेंगे, जो सेवरी से शुरू होके ब्रिज पे साढ़े आठ किलोमीटर तक फैले हुए हैं। आप सोच रहे होंगे इस ब्रिज पे साउंड बैरियर और नॉइज़ बैरियर की ज़रूरत क्या थी, तो हम आपको बता दें ये एरिया फ्लेमिंगो प्रोटेक्टेड एरिया में आता है। तो आप जब भी इस ब्रिज का यूज़ करें तो यहाँ के रूल्स और रेगुलेशन का ज़रूर पालन करें और इन्जॉय करें अद्भुत नज़ारे का, जो आपको इंडिया में और कहीं देखने को नहीं मिलेगा।